गर्मियों में और बारिश में सब्जियों की बहुत कमी रहती है, क्योंकि मार्केट में सब्ज़ी आती तो है, लेकिन बहुत महँगी भी होती है और इतनी अच्छी भी नहीं होती है। तो माइंड में कन्फ्यूज़न चलता रहता है कि सब्ज़ी नहीं है तो क्या बनाएँ। तो चलिए आज बनाते हैं कुछ ऐसा कि जो बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही हेल्दी भी है। तो आज हम बनाएँगे वाल की सब्ज़ी। वाल मतलब जो रंगूनी वाल आते हैं वो गुजरात में तो इजीली मिल जाते हैं, बाकी जगहों का पता नहीं मुझे कि वहाँ मिलते हैं कि नहीं, लेकिन हमारे यहाँ गुजरात में ये शादियों में बहुत बनते हैं। एक हरी सब्ज़ी होती है और साथ में ये भी होता है। ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। ये आपको किसी भी ग्रोसरी स्टोर में आसानी से मिल जाएगा। तो इसे बोलते हैं रंगूनी वाल। तो आपने देख लिया कि ये कैसा लगता है। मेरे बच्चे इसे किडनी की सब्ज़ी बोलते हैं क्योंकि इसका शेप थोड़ा सा किडनी जैसा है, तो वो बोलते हैं कि मम्मा किडनी की सब्ज़ी बनाओ, क्योंकि उन दोनों को भी बहुत ही पसंद है। तो चलिए आज मैं आपके साथ इसकी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो वाल को हमें एक रात तक भिगो के रख देना है क्योंकि ये थोड़े से हार्ड होते हैं। तो अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो आप चार से पाँच घंटे के लिए भी इसे भिगो के रख सकते हो। तो मैंने इसे ओवरनाइट भिगा के रख दिया था। मैंने यहाँ पे एक कप जितना वाल लिया है और ये जो वाल है उसे भिगोने के बाद चार से पाँच घंटे भिगोने के बाद उसे अच्छे से हमें धो लेना है दो से तीन बार। तो यहाँ पे मैंने वाल को दो से तीन बार अच्छे से धो लिया है और अब इसके अंदर एक गिलास जितना पानी मैंने ऐड कर दिया है। थोड़ा सा नमक मैंने ऐड किया है ताकि ये अच्छे से जल्दी से सॉफ्ट हो जाए, मतलब कि जल्दी से पक जाए। और चार सीटी आने तक हमें इसे पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। चार सीटी के बाद अगर आपको लगे ये थोड़े से कच्चे हैं तो आप एक आध सीटी और लगा सकते हो। तो वाल जब तक पक रहे हैं तब तक हम और तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें चाहिए इमली, क्योंकि इमली का टेस्ट वाल में बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैंने 50 ग्राम जितनी इमली ली है और गर्म पानी में इसे भिगो के रख दिया है। और यहाँ पे कुकर में भी चार सीटी आ गई है, तो मैंने गैस की फ्लेम को ऑफ कर दिया है। इमली जब तक भीग रही है तब तक पका लेते हैं चावल, क्योंकि चावल के साथ वाल का कॉम्बिनेशन बहुत ही अमेजिंग लगता है। आप इसे रोटी के साथ भी खा सकते हो, लेकिन चावल के साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़िया रहता है। तो यहाँ पे मैंने दो कप चावल ले लिए हैं, उसे अच्छे से धो लिया है और दो ग्लास पानी डाल के चावल को पकने के लिए रख दिया है। चावल पक रहे हैं तब तक हम इमली को देख लेते हैं। तो इमली यहाँ पे अच्छे से भीग चुकी है। चलिए इसका हम पल्प निकाल लेते हैं। तो पल्प निकालने के लिए हमें चाहिए एक छलनी और एक कटोरी मैंने ले ली है और छलनी के अंदर मैंने ये जो इमली है उसे डाल के अच्छे से मैश करके उसका सारा पल्प मैंने निकाल लिया है। आप अगर चाहो तो मिक्सचर में क्रश करके भी इसका पल्प निकाल सकते हो, लेकिन इस तरह भी इजीली ये पल्प निकल जाएगा।
तो चलिए इमली का पल्प भी एकदम रेडी है। तो करते हैं आगे की तैयारी। यहाँ पे कुकर में से सारा प्रेशर निकल जाए, उसके बाद ही हम ढक्कन खोलेंगे। तो यहाँ पे आपको मैं दिखाती हूँ कि वाल कितना पकना चाहिए। तो इस तरह एक वाल ले लेना है और इसे इस तरह हमें उंगली से दबा के देख लेना है। तो ये देखिए इजीली इस तरह दब जाए तो समझ लेना है कि वाल एकदम परफेक्ट पक गया है। अगर थोड़ा सा आपको कच्चा लगे तो एक से दो सीटी आप लगा सकते हो। तो चलिए यहाँ पे हमारे वाल भी अच्छे से पक गए हैं तो इसे हम छान लेते हैं। ये जो वाल का पानी है, इसे हमें फेंक नहीं देना है क्योंकि इसका हम यूज़ आगे करेंगे। तो वाल को मैंने छान लिया है और अब हम ले लेंगे एक कढ़ाई क्योंकि इसमें हमें करना है वघार। यहाँ पे हमें थोड़ा सा मोटे तले वाला बर्तन चाहिए। अगर तला थोड़ा सा पतला होगा बर्तन का तो सारे मसाले जल जाएँगे तो हम थोड़ा सा मोटे तले वाला बर्तन लेंगे। अब बर्तन के अंदर डाल देंगे चार से पाँच चम्मच जितना तेल। यहाँ पे थोड़ा सा तेल ज़्यादा लगेगा तो थोड़ा सा तेल ज़्यादा डालेंगे। यहाँ पे साइड में हमारे चावल भी अच्छे से पक गए हैं। चलिए अब थोड़े से मसाले निकाल लेते हैं जब तक तेल गर्म हो रहा है। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन ले लिए है लौंग, एक ले लिया है चक्री फूल, एक मैंने तेज़ पत्ता ले लिया है और दो से तीन मैंने ले ली है सूखी लाल मिर्च। तो चलिए सारे मसाले मैंने निकाल लिए हैं और अब तेल अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद इसके अंदर हम बघार करेंगे। वाल के अंदर करी पत्ता का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो चलिए थोड़े से करी पत्ते भी ले लेते हैं। तो मैंने मेरे घर में ही एक प्लांट लगाया है करी पत्ते का तो फ्रेश पत्ते मैंने ले लिए हैं, चार से पाँच पत्ते लिए हैं। करी पत्ते अगर फ्रेश हो तो उसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। तो आप भी अगर पॉसिबल है तो आपके घर में भी एक करी पत्ता का प्लांट ज़रूर लगाइए। तो चलिए करी पत्तों को मैंने पानी से अच्छे से धो लिया है, उन्हें पोंछ लिया है और अब कर लेते हैं वघार क्योंकि तेल अच्छे से गर्म हो गया है। थोड़ी सी राई डाल के हम चेक कर लेंगे, राई अच्छे से फूटने लगे तो समझ लेना है तेल गर्म हो गया है। तो एक चम्मच मैंने राई डाल दी है और आधा चम्मच भर के मैंने इसके अंदर अजवाइन डाली है क्योंकि अजवाइन का टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगता है इसमें। राई और अजवाइन अच्छे से फूट जाए, उसके बाद डाल देंगे सारे खड़े मसाले और अब डाल देंगे एक चम्मच भर के लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच भर के धनिया जीरा पाउडर। और तुरंत ही हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी क्योंकि मसाले जल ना जाए, इसके लिए हमें तुरंत ही थोड़ा सा पानी डाल देना है। पानी डालने के बाद हमें तुरंत ही सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लेना है और बाद में हमें एक चम्मच भर के लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच भर के धनिया ज़ीरा पाउडर ऐड करना है और सब कुछ फिर से अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब इसके अंदर हम ऐड कर देंगे दो चम्मच भर के बेसन, क्योंकि बेसन से ये जो ग्रेवी है हमारी गाढ़ी होगी तो बेसन डालेंगे दो चम्मच भर के और एक से दो मिनट हमें उसे सेक लेना है ताकि बेसन का कच्चापन निकल जाए। चलिए अब इसके अंदर ऐड कर देंगे पानी।
तो वाल को हमने बॉईल करने के लिए जो पानी लिया था, जो हमने साइड में निकाल के रखा था, वो सारा पानी हम ऐड कर देंगे। इसमें थोड़ा सा पानी हमें ज़्यादा चाहिए तो एक कप भर के पानी मैंने और ऐड किया है और मीडियम फ्लेम पे इसे मैंने तीन से चार मिनट पका लिया है। तीन से चार मिनट के बाद ग्रेवी थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी, उसके बाद इसके अंदर ऐड करेंगे इमली का पल्प। तो यहाँ पे तीन से चार चम्मच भर के मैंने इमली का पल्प ऐड किया है और दो से तीन मीडियम साइज़ के टुकड़े गुड़ के मैंने इसके अंदर ऐड किए हैं, क्योंकि ये सब्ज़ी खट्टी मीठी बहुत ही अच्छी लगती है। तो चलिए गुड़ मेल्ट हो जाए, उसके बाद इसके अंदर ऐड कर देना है वाल, जो हमने बॉईल करके रखा था तो सारे वाल इसके अंदर ऐड कर देंगे। और कुकर में ही मैंने थोड़ा सा पानी ले लिया है, तकरीबन आधे कप जितना, और वो पानी भी हम वाल के अंदर ऐड कर देंगे, क्योंकि वाल पानी बहुत ही पीते हैं। वाल की सब्ज़ी थोड़ी सी ठंडी हो जाए, उसके बाद टेस्ट में ज़्यादा अच्छी लगती है। तो इसे हमें थोड़ा सा ठंडा करके खाना है तो ग्रेवी थोड़ी सी पतली बनाएँगे मतलब कि पानी ज़्यादा ऐड करेंगे, क्योंकि वाल सारा पानी पी जाएँगे और ग्रेवी थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी। तो आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसके अंदर पानी कम ज़्यादा ऐड कर सकते हो, आपको कितना थिक पसंद है उसके हिसाब से आप इसके अंदर पानी ऐड कर सकते हो। इसको एक बार हमें टेस्ट कर लेना है, कुछ कम ज़्यादा आपको लगे तो आप ऐड कर सकते हो। मुझे थोड़ा सा नमक कम लग रहा था तो मैंने नमक ऐड किया है। और अब इसे हमें एकदम लो फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए ढककर पका लेना है ताकि वाल के अंदर ये जो मसालों का टेस्ट है वो बैठ जाए। तो चलिए पाँच मिनट हो गए हैं और हमारा वाल एकदम रेडी है। इसके ऊपर डाल देते हैं थोड़ी सी धनिया पत्ती और अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो बीच में रख दिए हैं मैंने थोड़े से चावल और साइड में मैंने रख दिए हैं वाल। मैंने इसे गर्मा गर्म ही सर्व किया है। आप थोड़ा सा ठंडा होने के बाद इसे सर्व करिएगा, ठंडा होने के बाद इसे खाइएगा, क्योंकि इसका टेस्ट ठंडा होने के बाद ही बहुत ही बढ़ जाता है। तो ये लीजिए, वाल की सब्ज़ी एकदम रेडी है। इसके अंदर हमने प्याज, टमाटर, लहसुन कुछ भी नहीं डाला है, लेकिन फिर भी इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग है। आप भी घर पे इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको भी बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए अब इसके ऊपर हम तीनों टूट पड़ते हैं। आप कृषा का रिएक्शन देखिए, कैमरा इसके सामने अचानक से आ जाए तो ये ऐसे ही रिएक्ट करती है और वो बंदर उसका नकल कर रहा है <laughs> मतलब कि रुद्र उसकी नकल कर रहा है। तो मुझे और मेरे बच्चों को ये किडनी की सब्ज़ी मतलब कि वाल की सब्ज़ी बहुत ही अच्छी लगी। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करना। और अगर चैनल पर नए हो और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर देना। चलिए मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।